नमस्कार ब्यारे बच्चों कैसे हो आप सभी लोग जितने भी मेरे चाहने वाले उनका भी बहुत-बहुत अभी वह दन और बहुत-बहुत धन्यवाद इतना प्रेम बनाये रखने के लिए इस वोट सा वीडियो शायद आप थमनेल में भी दिख रहा होगा मैंने एक नहीं गाड़ी खरी दी अभी खुशी की बात है मातापिता के आशिरवात से आप सब लोगों की दुआउं से ऐसा हुआ गाड़ी खरी दी ये तो चलो ठीक एक अलग बात है पर मैं वीडियो इसलिए बना रहा हूं मेरी बात का कोई भी ऑफंड़ेट फील ना करे पर जो सात्व एक सत्य है वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं जब मैंने भी गाड़ी खरी दी तो मुझे एक लाक रुपे का डिसकाउंट बिला सिर्फ इस बात के लिए कि मेरे पास आईटी की डिगरी मुझे सुनके अश्रे उन्होंने बोला किसर आप अगर आईटीन है या कोई MBBS डॉक्टर है या कोई I.S. ऑफिसर से तो उनको हम स्पेशल डिसकाउंट देते हैं एक लाक रुपे तो बात एक लाक रुपे की नहीं थी बात ये थी कि डिगरी की महत्ता डिसकाउंट में भी है तो जो भी वच्चे तैयारी कर रहे हैं हम यह नहीं कहता कि जिनके पास डि जिगरी भी आपके लिए इंपोर्टेंट होती है क्यों जीवन वर आपको कुछ इस तरीके डिसकाउंट दिला सकती है हां यह मेरे साथ अभी हुआ ऐसा मेरे पसाथ एक पहले भी हुआ था जब मैं I.I.T. करके आया तो मुझे पहले लोन नहीं मिल रहा था पर जब उनको पढ़ा कि मैं I.I.T. से ग्रेजुडियूड हूँ तो नहीं मेरे को 20 लाग रुपे का लोन संक्शन कर दिया है मैं क्लासेज में भी कही पार बताता हूं पर बात इतनी सी ही थी कि प्यारे बच्चों अगर अभी मौका है पढ़ने का तो पूरा जुट जाईए हां किसी भी कारणवाश सेलेक्शन नहीं हुआ तो आप जीवन में सफल रहेंगे ऐसा नहीं है बिल्कुल जिनके पास I.T.N. से हैं जो डॉक्टर से हैं वही सफल होते हैं ऐसा बिल्कुल नहीं है पर हाँ एक एक एक्स्ट्राइड एडवांटेज रहेगी आपको जीवन में हमीशा प हारा वही जो लड़ा नहीं तो आप सभी लोगों से नुरोद कि आप सभी लोग जो बच्चे मुझे सुन रहे हैं जो एक अच्छी डिगरी की चाहा लेकर कोटा में या हमारे माध्यम से कई और जगे पर भी बच्चे हैं उन सभी लोगों से नुरोद जुट जाईए पू झाल